मेरे दोस्तों, अजीजों, जीसस लिंक के सुनने वालों, अल्फ्रेड गिल आल्बनी न्यूयॉर्क से आज की सच्ची और अच्छी बातों के साथ आपके सामने हाजिर है और सलाम अर्ज करता है। आज का शो मेरा है सात सौ तिरपन। आज का शो मेरा है सात सौ तिरपन और शो का टॉपिक है और शो का टॉपिक है मुबारक जुमेरात, मुबारक जुमेरात, ईद फसा मुबारक हो, मुबारक जुमेरात, ईद फसा मुबारक हो। और चूंकि जाहिर है कि आज ईद फसा के दिन ही खुदावंद यीशु मसीह ने जो रसूलों के पाँव धोए थे और आखिरी फसा उनके साथ खाई थी, तो आज हर एक जो है अपनी अपनी जगह पर अपने अपने चर्चेस में जो भी जहां पर भी घरों में प्रोग्राम दुआएं हो रही है, तो आज जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने रसूलों के साथ ये पाँव धोने की रस्म अदा की थी, तो वो सारे लोग सारे जो खुदावंद यीशु मसीह को मानने वाले हैं उसके, तो उसकी इस रस्म को वो यादगार के तौर पर पाँव धो के मना रहे हैं। तो आज जो हवाला लिया है वो लूका की अंजील और उसका बाईस बाब और उसकी पंद्रह से तेईस आयत तक पढ़ूंगा। पंद्रह से तेईस आयत तक, थोड़ा लंबा है हवाला चूंकि पूरी जो हिस्ट्री है ईद फसा के हवाले से, खुदावंद यीशु मसीह के हवाले से, तो यूं लिखा यूं लिखा है, उसने उनसे कहा कि मुझे मुझे बड़ी आरज़ू थी कि दुख सहने से पहले ये फसा तुम्हारे साथ खाऊं। खुदावंद यीशु मसीह की आरज़ू थी, ख्वाहिश थी कि उसको पता था मेरा आखिरी वक्त आ गया और उसकी ये ख्वाहिश थी कि मैं अपने रसूलों के साथ आखिरी फसा का खाना खाऊं। और वो उसने खाने की जो तैयारी की थी, और क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि उसे कभी ना खाऊंगा, मैं तुमसे कहता हूं कि मैं कभी ना खाऊंगा, क्योंकि जाहिर है आखिरी फसा थी, उसके बाद तो जो भी वो लिखा गया था और उसने सारे जो काम शुरू हो चुके थे उसके सलीबी रास्ते से, इसलिए कहा कि मैं फिर न कभी साथ ना खाऊंगा, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि उसे कभी ना खाऊंगा जब तक कि वो खुदा की बादशाही में पूरा ना हो।
फिर उसने प्याला लेकर शुक्र किया और इसको लेकर आपस में बांट लो, इसको लेकर आपस में बांट लो। और क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का शीरा अब से कभी ना पियोगे जब तक कि खुदा की बादशाही ना आ ले। क्योंकि ना आ ले। फिर उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कर कर उनको दी कि ये मेरा बदन है, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। और इस तरह खाने के बाद प्याला प्याला ले प्याला लेकर कह, कह दिया कि ये प्याला मेरे इस खून का नया अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है, मगर देखो मेरे पकड़वाने वाला, देखो मेरे पकड़वाने वाला, मेरे पकड़वाने वाले का हाथ मेरे साथ मेज पर है, क्योंकि इब्ने आदम तो जैसा उसके वास्ते मुकर्रर है जाता ही है, मगर उस शख्स पर अफसोस जिसके वसीले से वो पकड़वाया जाता है। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की बड़ी बरकत हो, आमीन। देखें, अक्सर दुनियावी तौर पर होता है, कोई भी बुराई करने वाला इंसान अक्सर वो आप नहीं होता है, आपके साथ ही बैठा होता है, आपके साथ ही सारे काम कर रहा होता है। और यही जो इस्करियोती था वो उसी वक्त उस टेबल पर आखिरी फसा में उसके साथ शामिल था और खुदावंद को भी पता था कि मेरे साथ इसने क्या करना है, और उसने कह भी दिया। और उस वक्त रसूल भी परेशान हो गए कि कौन है, एक दूसरे को वो फिर मैं हूं, मैं हूं या जो भी है। तो इस वजह से जो ऐसे लोग होते हैं, खुदावंद यीशु मसीह को भी धोखा देने वाला उस वक्त उसके साथ था। वो खुदावंद को पता था, खुदावंद यीशु मसीह को पता था कि इस शख्स ने मुझे पकड़वाना है, रसूलों को नहीं पता था। और जैसे ही सब कुछ खत्म हुआ और जब पकड़वाया गया, उसने प्यार का इजहार किया, उसका बोसा लिया, और जो उसने अपने पकड़ने वालों के लिए ये निशानी दी थी कि जिसका मैं बोसा लूंगा, जिसका मुंह चूमूंगा या माथा चूमूंगा, वही शख्स होगा और उसी को पकड़ लेना। मतलब प्यार कितने धोखेबाजी वाली बात है। बहरहाल खुदावंद यीशु मसीह ने आखिरी फतह की और पिछले जो संडे इतवार को उसके यरूशलेम में दाखिल होने के लिए खजूरों के साथ हमने इस्तकबाल किया। तो ये सारी तैयारी थी उसको सलीब पर जाने के लिए। उसको हर वक्त का पता था, हर चीज़ का पता था और वो अपने प्रोग्राम के साथ साथ सारी चीज़ों को पूरा करता चला जा रहा था। और इसके अलावा एक हवाला और पढ़ूंगा जो कि पाँव धोने के हवाले से है। तो यूं है, मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इंजील तेरह बाब पर उसकी चौदह आयत में, बस जब मुझको खुदावंद और उस्ताद ने तुम्हारे पाँव धोए तो तुम पर भी फर्ज है कि एक दूसरे के पाँव धोया करो। जब मुझ उस्ताद पर, जाहिर है उसको उस्ताद कहते थे और वो उस्ताद है, वो बादशाह, वो कह रहा है कि जब मैं आपके पाँव धोता हूँ तो आप सब पर भी फर्ज है, हम सब पर भी फर्ज है कि एक दूसरे के पाँव धोया करें। और ये रस्म सिर्फ एक दिन के लिए नहीं होनी चाहिए कि आज ईद फसा एक साल के बाद हम रस्म अदा करते हैं, चूंकि ये तो प्यार का इजहार था खुदावंद का, और इसी वजह से उसने कहा कि एक दूसरे के पाँव धोया करो, ऐसे ही रस्में करते रहा करो, और इससे प्यार का इजहार होता है, हलीमी का इजहार होता है, मोहब्बत का इजहार होता है। लेकिन हम साल में सिर्फ एक बार एक बार ही करते हैं, उसके बाद तो फिर अगला ईस्टर खुदा हमें दिखाएगा तो फिर पाँव धोएंगे। लेकिन जो कुछ भी उसने कहा कि मेरी यादगारी के लिए ये किया करो, तो सबसे पहले जो आज मैं पोस्ट पढ़ूंगा, इसके बाद सच्ची और अच्छी बातें हैं। चूंकि जाहिर है आज ईद फसा है, खुदा यीशु मसीह की आखिरी आखिरी खाना है अपने रसूलों के बाद, इसके साथ अलविदाई खाना अगर मैं खा लूँ, जैसे अक्सर हम अलविदाई पार्टियां करते किसी के जाने, तो जाहिर है आखिरी खाना वो रसूलों के साथ खा रहा था, क्योंकि उसके बाद उसने पकड़वाया जाना था और फिर उसके बाद सारे जो सलीब तक रास्ते के जो कुछ भी प्रोग्राम थे वो शुरू होने थे। तो इल्म के पांच दर्जे हैं, इल्म के पांच दर्जे हैं। पहला दर्जा यह है कि इंसान खामोश रहना सीख ले, बिल्कुल, और यही इल्म खूबसूरत है कि अगर हमारे अंदर इल्म है तो फिर उस इल्म को बहुत ज्यादा शोर ना करें, खामोश रहें, जब वक्त आए तो बोले। और यही अच्छे इल्म की जो है खूबसूरती है कि खामोश रहें। मोस्टली है कि जो लोग और इल्म उनके पास हो ना हो, वो बाइबल मुकद्दस को तो पढ़ लेते, फिर लोगों के सामने शोर करते हैं कि मुझे बाइबल आती है, मैं बाइबल को समझ सकता हूँ, बहस मुबाहसे शुरू करते हैं। लेकिन अगर वक्त पर किया जाए हर काम तो वो ज़्यादा खूबसूरत है।
दूसरा दर्जा यह है कि तवज्जो से सुनना सीख लो, तवज्जो से सुनना सीख लो। अगर मैं कहूँ कि खुदा यीशु मसीह ने इतना कुछ कहा है, इतना कुछ इल्म दिया कि अगर हम उसको तवज्जो से सुने, तवज्जो से उस पर अमल करें, तो फिर बहुत सारी बातों से हम जो हैं एक दूसरे से दूरियां हैं, एक दूसरे से झगड़े हैं, एक दूसरे से नफरतें हैं, मेरा ख्याल है कि वो ख़त्म हो सकती हैं। और यही तो खुदावंद कह रहा है कि मेरी याद में यही किया करो, ताकि मुझे जब याद रखोगे तो मोहब्बत और प्यार और हलीमी याद रहेगी, तो फिर एक दूसरे से हम दूरियां नहीं होंगी। तीसरा दर्जा ये है कि जो सुने उसे याद रखने की कोशिश करे। जो सुने, खुदा का कलाम सुने, दुनियावी कलाम सुने, दुनियावी इल्म सीखे, जो भी सीखना है उसको सुने और उसके बाद उसको याद करने की कोशिश करे। अगर मैं रूहानी तौर पर कहूँ तो हम बाइबल मुकद्दस तो पढ़ते हैं, लेकिन उसको सीखने की कोशिश नहीं करते। अगर सीखने की कोशिश करें और उस पर अमल अमल करने की बातें भी करें तो बहुत सारे मुश्किलात जो हैं हमारी, जो है रूहानी तौर पर भी दुनियावी तौर पर भी मुश्किलें आसान हो सकती हैं। चौथा दर्जा यह है कि जो मालूम हो जाए, जो मालूम हो जाए तो उस पर उस पर अमल करने की कोशिश करो। अगर ये आपको, ये तो जाहिर है जैसे बाइबल मुकद्दस है, अगर हम इसको मालूम है हमें इसमें क्या कुछ है, इसके आइन पर, इसके हुक्मों पर अमल करना सीख लें तो फिर ये इल्म खूबसूरत है। और ये पोस्ट है उर्दू मेरी दोस्त। और उसके बाद पांचवा दर्जा ये है कि जो इल्म हो <coughs> जो इल्म हो उससे दोस्तों तक पहुंचाएं, उससे दोस्तों तक पहुंचाएं, दोस्तों के साथ शेयर करें, आराम से बैठ के अपने आप को काबिल ना शो करने के लिए शेयर करें कि मुझे बाइबल आती है, मेरे पास ये भी इल्म है, मेरे पास ये भी इल्म है। ये नहीं शोर शराबा करने वाली बात नहीं, आराम से शेयर करें ताकि सीखने और सिखाने का अमल जो है वो खूबसूरती से एक तक, एक दूसरे तक पहुंचे। और ये पोस्ट है हज़रत फजील बिन अब्बास रहमतुल्लाह अलैह की इल्म के हवाले से, बहुत खूबसूरत पोस्ट है। समरीन रशीद ने एक पोस्ट है।
झूठ का भी जायका होता है और बिल्कुल जितना झूठ का जायका होता है, अगर हम उस जायके को इतना महसूस ना करें, सच्चाई को जायके को ज़्यादा महसूस करें तो मेरे ख्याल वो ज़्यादा खूबसूरत बात होगी। लेकिन हमारे यहाँ ज़्यादा झूठ का जायका महसूस के उसको मज़े से खाते पीते बोलते हैं हर चीज़ ही, क्योंकि झूठ की सारी कमाई, झूठ के सारे काम है। तो इसलिए मैंने कहा कि हम उसको खाते पीते हर तरह झूठ को ही इस्तेमाल करते हैं। खुद बोलो तो मीठा लगता है, ये बिल्कुल सच्ची बात है। मैं बोल रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि जो मैं बोल रहा हूँ आप उस पर अमल करें, सच्चाई की बातों पर अमल नहीं करने को कहता। खुद बोलूं तो मीठा लगता है, दूसरा बोले तो कड़वा। बिल्कुल अगर कोई मेरे सामने और आके कोई झूठ बोलेगा तो मैं बहुत गुस्से में हो जाऊंगा, क्योंकि मुझे अपना झूठ मीठा मीठा लगता है, उसका झूठ जो है वो कड़वा लगता है। लेकिन अगर हम इसके उल्ट चलें कि अगर हमने एक दूसरे की सच्चाई को, मिठास को समझें, वो ज्यादा खूबसूरत है, क्योंकि हम मसीह हैं। मसीह ने हमें जो प्यार की, मोहब्बत की बातें सिखाई। आज किस चीज की ईद है? ईद फसह है, पाँव धोने के लिए आखिरी फसह की है। तो ये सारा कुछ क्या क्यों उसने किया? अपने रसूलों के साथ, रसूलों के साथ नहीं, ये सारा जो कुछ किया हमें, हमारे लिए किया कि हमने बातों पर अमल करें, क्योंकि वो तो खुदा यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठकर आसमान पर चला गया। रसूलों ने भी जो उन्होंने अपने अपने काम करने थे वो भी कर, लेकिन पाक कलाम, जिंदा पाक कलाम हमारे पास मौजूद है, हम उस पर अमल करें और उसकी बातों को माने, सच्चाई की बातों को माने। तो ये है, ये सारे आज का जो जुमेरात का दिन है, जो ईद फसह का और पाँव धोने का दिन है, इसका मकसद ही ये है। रोज समेत की चार पोस्टें हैं, बहुत अच्छी है पोस्टें लिखते हैं, बगैर लिबास आए थे। ये तो बिल्कुल ठीक, कोई भी माँ के पेट से कोई सूट साट तो पहन के नहीं आता, बाहर आता है, नंगा ही आता है, तो फिर उसको सारे कपड़े पहनाए जाते हैं। बगैर लिबास के आए थे और इस जहां में एक कफन की खातिर इतना सफर करना पड़ा। बिल्कुल, चूंकि आखिरत जो है वो किसी भी वक्त हो जाए, जवानी में हो जाए, बुढ़ापे में हो जाए, जब भी, वो तो होना ही होना है। लेकिन जितना देर भी हम इस दुनिया में रहते हैं, तगो दौ करते रहते हैं, मेहनतें करते रहते हैं, और आखिर में यही है, किस लिए? कफन के लिए। क्योंकि जैसे नंगे आए थे वैसे ही हमें जाना है। जब माँ के पेट से बाहर आए तो हमें खूबसूरत कपड़े पहनाए गए, दुनियादारी के हवाले से खुशियाँ की गई, मिठाइयाँ बांटी गई, और जब जाएंगे कफन दिया जाएगा, क्योंकि हमारा हमारे हिस्से में सारी ज़िंदगी गुजार कर फिर कफन ही रह जाता है, और उसके बाद अफसुर्दगी होगी। भले देगे भी देते हैं, वो खुशी की नहीं, वो अफसोस की होती हैं, दुआओं के लिए होती है कि इसको खुदा, इसके खुदा दर्जात को बुलंद करे और अपने पास अच्छी जगह दे। दूसरी पोस्ट है, तअल्लुक भी रिज़्क ही होता है। बिल्कुल ये सच्ची बात है कि अगर हमारे तल्लुकात अच्छे हैं तो फिर हम एक दूसरे से मिलते गिलते प्यार मोहब्बत, तो वो रिज़्क की तरह ही है कि आप खुश रहते हैं। फिर बदनीयती आ जाए तो बदनीयती आ जाए तो बरकत ख़त्म हो जाती। बिल्कुल हम बड़े कितने रुपए कमा लेते हैं, लाखों कमा लेते हैं, लेकिन अगर उसमें नीयत नहीं है, बरकत नहीं है, तो वो सारा कुछ बेफजूल बातें हैं। क्योंकि नीयत में फतूर आ जाए, नीयत में जो बुराई आ जाए, तो वो खुदा की बरकत, और यही हमें को खुदा की बरकत हमारे घरों से दूर है, क्योंकि हमारी नीयतें कुछ अच्छी नहीं रहती। उसके बाद तीसरी पोस्ट है, ये भी बहुत अच्छी पोस्ट है, वबा का खौफ है। कौन सी वबा है आजकल? कोरोना वायरस का खौफ है। बाहर वबा का खौफ है, घर में भूख की भूख की भूख किस मौत मरूं मैं, जरा राय दीजिए कि भूख भी है, बाहर निकलो तो काम नहीं है, वबा की वजह से घर में रहूं तो भूख है। आज ये एक वाक्य अभी मैं फेसबुक पर पढ़ा सुबह कि माँ बाप थे, बहावलपुर के इलाके की ये बात है कि कामकाज नहीं था, किराए के मकान पे रहते थे, वो भी परेशान करता था। उन्होंने पहले अपने बच्चों को जहर दिया, फिर खुद जहर लेकर पूरा खानदान खत्म हो गया, इसलिए कि काम काज नहीं था, मजदूरी नहीं थी। हालांकि वज़ीर आज़म इस हक में नहीं है कि हमने मुकम्मल लॉकडाउन करूं, क्योंकि मजदूर लोग भूखे मरेंगे, उनके बच्चे। लेकिन ये ये जो आज का वाक़या इसी पोस्ट के हवाले से इस पर पूरा उतरता है कि बाहर वबा का खौफ है, बाहर कोरोना वायरस का खौफ है, घर में बला की भूख है, किस मौत मरूं, जरा राय दीजिए भी, किस मौत मरूं, वबा से मरूं, भूखा मरूं, तो ये सारी बातें, लेकिन अगर हम दुआ बंदगी में मसरूफ़ रहें और इस कोरोना वायरस को जो वबा भी है इसको खुदा ख़त्म करेगा। चौथी पोस्ट है, बहुत सच्ची और अच्छी पोस्ट है। अगर हारा हुआ इंसान हारने के बाद भी मुस्कुरा दे, अगर हारा हुआ इंसान हारने के बाद भी मुस्कुरा दे तो जीतने वाला अपनी जीत की खुशी खो देता है। और अगर इस हवाले से मैं अपने खुदा यीशु मसीह की मिसाल दे दूं कि हारे कौन? जिन्होंने इसको मारा पीटा खूब जो है वो उसके रीझां लाई हैं जिन्होंने, लेकिन खुदा यीशु मसीह फिर भी हर चीज को खुशी से बर्दाश्त करता रहा कि वो जो अपने आप को जीत समझ रहे थे वो हारे हुए लोग हो गए, क्योंकि उसने जैसे कहा था कि तीसरे दिन मैं मुर्दों में से जी उठूंगा और वो बात पूरी होगी। और वो जो अपने आप को जीतने वालों में समझ रहे थे वो शैतानी कुव्वतें इतनी बुरी तरह हार गई कि उनको मन सब कुछ समझ भी गए कि वाकई वो जिंदा भी हो गए। कुछ ने मान भी लिया कि ये वाकई खुदा का बेटा है, लेकिन फिर भी मैं ना मानूं, वो आज तक नहीं मान रहे। और आप पता है कि वो कौन लोग हैं। इसलिए जीत वाले, हारना कोई बड़ी बात नहीं, जब तक आप हारेंगे नहीं जीत नहीं सकते। इसलिए हारे भी जरूर, लेकिन कोशिश करते रहें तो जीत भी सकते हैं। फरमान खोखर की एक पोस्ट है, रेस में जीतने वाला घोड़ा नहीं जानता कि कामयाबी क्या होती है। वो दौड़ता है तो सिर्फ अपने मालिक से मिलने वाली तकलीफ की वजह से। तो आप कभी भी अपने आप को तकलीफ में पाओ तो समझ जाना कि तुम्हारा मालिक खुदा चाहता है कि जीत तुम्हारी हो। बिल्कुल ये तो आप देखते हैं कोई भी चीज भागती है जानवरों में खास तौर पर बड़ी बड़ी रेसें होती हैं, तो घोड़ों की मिसाल इसलिए दिया कि जो उसके ऊपर बग्गी बैठा होता है जो घोड़े को दौड़ा, और पीछे पीठ पर उसके वो उसके पास एक घोड़ा टाइप होती जो मारता है, वो घोड़ा भागता है भाग कि उसको ये होता है कि उसको घोड़े की तकलीफ का नहीं, उसको जीत का होता है। इसी तरह हमने तकलीफें तो बर्दाश्त करनी, लेकिन भागते रहें। और जैसे लिखा है कि तुम्हारा मालिक, तुम्हारा मालिक, हमारा मालिक कौन है? खुदा है। तुम्हारा मालिक चाहता है कि जीत तुम्हारी हो। बहुत अच्छी बात है। पास्टर डेनिस गिल रूहानी बेदारी के हवाले से लिखा है।
कि रूहानी बेदारी से मुराद लोगों का हजूम और भरा हुआ चर्च नहीं। ये हमारी जो हम सोचते हैं कि जितनी पब्लिक भले कैसे भी हो इकट्ठी कर ले तो हम फिर कहते देखो जी हमारा कितनी बड़ी, हालांकि वो बात नहीं होती। डेनिस ने जो लिखा है, रूहानी बेदारी से मुराद लोगों का हजूम और फिर भरा हुआ चर्च नहीं, बल्कि घुटनों के बल झुककर आंसुओं के साथ तौबा करना मुराद है। ये है असल मकसद कि हजूम सियासी तौर पर भी हम लोगों को ज़बरदस्ती बसों में भर भर कर ज़बरदस्ती और फिर हम शोर करते हैं देखो जी हमारी पावर कितनी है। और यही हम रूहानी तौर पर करते हैं, लोगों को बसों में लेते जो बड़े बड़े इज्तिमा करते हैं, जो बाहर से लोग बुलाते, पैसा उनका होता है और बसों पर लोग ले आते हैं और कहते देखो जी बड़ी रूहानियत हुई, बड़ी मौजज़े हुए। ये बात नहीं, उन मौजज़ों का और उस रूहानियत का क्या फ़ायदा कि अगर हजार का मजमा और उसमें बीस पच्चीस भी ना खुदा को कबूल करें, जिंदगियां ना बदलें तो क्या फायदा है। जिंदगी तो मैं और आप घर में भी बैठ के बदल सकते हैं, अगर वक्त के घुटनों के बल झुके, उसको हकीकी खुदा माने, खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूह पाक माने, और उसने जो कुछ हमारे लिए किया उस पे हमारे लिए कुर्बानी दी, इन बातों को माने तो फिर हकीकी इबादत है। बहुत खूबसूरत पोस्ट है। क्रिस्टोफर क्रिस्टी रिहाई उनकी किताब से उन्होंने पोस्ट लिखी है और हमेशा बहुत अच्छी पोस्ट लिखते हैं। इस ईस्टर सीजन में हम सिर्फ पाँव धोने की रस्म ना अदा करें, और यही जो मैं पहले बोल रहा था कि पाँव धोने का खुदा यीशु मसीह का क्या मतलब था, तो यही क्रिस्टोफर ने अपनी जो पोस्ट उसमें लिखा है कि रस्म अदा ना करें बल्कि अपनी नफरत, अना, गलत फहमियों, खुद परस्ती और मनफी सोचें भी हमारे दिलों से धुल जाएं। ये है पाँव धोने की रस्म। सिर्फ रस्म अदा करना नहीं, जैसे मैंने अभी डेनिस की पोस्ट पढ़ी है कि लोगों का हजूम इकट्ठा करने वाला है और लोगों को दिखाना कि देखो जी इतने हमने लोग इकट्ठे कर लिए, ये है, वो नहीं है। अगर पाँव हम खुदा यीशु मसीह की आज उस रस्म को अदा कर रहे हैं तो दिलों से नफरतें निकालें, अना को, खुद परस्ती को, खुद गर्जी को, मैं की जो बातें उसको निकालें, तो फिर जो खुदा यीशु मसीह ने सच्चाई के साथ, अपने सच्चे दिल के साथ, प्यार के साथ अपने शागिर्दों के पाँव धोए, वो बात थी। लेकिन हम तो बड़े खुशी से फिर फख्र समझते हैं, देखो जी मेरे पाँव मेरे पास्टर ने धोए हैं। हालांकि उस पाँव धोने का तो मतलब है कि आपके अगर पाँव धोए हैं या मेरे पाँव, तो उससे हम सबक भी हासिल करें। ये नहीं कि चंद जो चीदा चीदा लोग हैं जिनको पास्टर पसंद करते हैं उनको आगे लेकर उनके पाँव, और होता यही है कि जो मकबूल लोग होते हैं चौधरी या जिनको मार, उनके पाँव धो जाते हैं। हालांकि खुद गरीबों के पाँव धोए जिनमें खुदा की कोई हिकमत है, जो खुदा को मानते हैं। बाइबल मुकद्दस से हवाला है, लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर करेगा। खुदा हम पर अपनी मोहब्बत की खूबी यूं जाहिर करेगा कि जब हम गुनाहगार ही थे, जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातर मुआ। बिल्कुल हम, हम गुनाहगार ही थे तो उसकी कुर्बानी क्या क्या फायदा कि हम गुनाहगार ही हैं। उसके ये पाँव धोने की रस्म का क्या फायदा कि हम बदले ही ना। उसकी सलीबी मौत का क्या फायदा कि हम बदले ही ना। उसके कोड़े खाने का, उसके कांटों का ताज सर पर रखने का, उसके मुंह पर थूकने का, इतनी अजियतें देने का क्या फायदा कि हम अगर बदले ही ना। जबकि हम गुनाहगार ही थे तो हमारे लिए खुदा ने जान दे दी। तो बहुत खूब, तो हम गुनाहगार ही तो मसीह ने हमारे लिए, अब उसने तो हमारे लिए जान दे दी कि हम गुनाहगार थे, लेकिन अगर हम उसकी कुर्बानी को जो हमारे गुनाहों के लिए उसने की, हमारी निजात के लिए, कि अगर हम बदलेंगे नहीं तो फिर वो सारी कुर्बानी रायगां जाएगी। मुकद्दस पौलुस रसूल का खाता जो ये हवाला है, रोमियो के नाम पांच बाब पर उसकी आठ है। बहुत खूबसूरत एक नज़म है, सलीब पर थी। डॉक्टर आदिल अमीन साहब, काफी लंबी है, जाहिर पूरी हिस्ट्री जो है इस नज़म में बयान कर दी। यही हकीकत है कि सलीब पर थी, यही हकीकत है कि सलीब पर थी मेरी मोहब्बत, सलीब पर थी मेरी और आपकी, क्योंकि उसने हमसे मोहब्बत की थी, इंसानियत से, इंसानों से मोहब्बत की, और आज वो मोहब्बत कहाँ है? सलीब पर जाने के लिए तैयारी है। आज वो फसा, आखिरी फसा खाकर जैसे यरूशलेम के रास्ते पर चलकर वो सलीबी रास्ते पर चलने की तैयारी की, आखिरी फसा खाकर भी हमारी मोहब्बत सलीब की तरफ जा रही है। अलूहियत ही बशर की सूरत, मेरी ये दौलत सलीब पर थी। क्या बात है, बहुत खूबसूरत लिखा है।
अबस था हाकम का हाथ धोना, खुदा की नीयत सलीब पर थी। हाकम ने हाथ धो दिए थे, ये उसने कहा भी मेरे अबस था क्यों मुमकिन तो नहीं था, लेकिन उसने वो, वो डरा नहीं, खौफ नहीं खाया। उसने कहा भाई मेरा मैं नहीं, तुम जानो, तुम्हारा तुम्हारा तुम जानो, ये इसका खून तुम्हारे ऊपर या तुम्हारी औलादों के ऊपर हो, मैं इससे पाक साफ हो गया हूँ। और ये खुदा की नीयत सलीब पर थी, क्योंकि खुदा की नीयत तो कभी इधर उधर हो ही नहीं सकती, उसकी नीयत तो थी, और इसी वजह से उसने हमारे लिए अपना बेटा जान की कुर्बानी दे दी। वो सर पर कांटों का ताज देखो, वो सर पर कांटों का ताज देखो कि बादशाह सलीब पर थी। वो बादशाह जो बादशाहों का बादशाह जो इस दुनिया में है, और हम इंसानों ने उस बादशाह पर कांटों का ताज पहनकर अज़ियत देकर उसको सलीब पर टांग दिया, लेकिन वो क्या बादशाह था, बादशाह था, खुदा का बेटा था, जो आसमान और जमीन का खालिक और मालिक है। वो बादशाह क्या थी? वो सलीब पर थी। बहुत अच्छा आदिल साहब लिखा है, वो दुश्मनों को माफ करना, वो तो उसने दुश्मनों के कि ये इनको माफ कर, ये नहीं जानते, बाप से दुआ करता है बाप इनको माफ कर, ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। वो दुश्मनों को माफ करना, नई शरीयत सलीब पर, नई शरीयत, नया अहदनामा, क्योंकि वो जो शरीयत थी खुदा के मूसा की शरीयत वो ठीक है, वो अपनी जगह पर है, लेकिन नया अहदनामा, नया नया सारा कुछ उसने, वो जो शरीयत थी वो सलीब पर थी। हजार बातें घड़ी गई थी, बहुत सारी बातें घड़ी, और ये झूठी बातें घड़ी गई थी, तो इसलिए तो उसको सलीब दी गई। मगर मगर जस्ट सदाकत, मगर सदाकत सलीब पर, उन्होंने तो उसके खिलाफ जो झूठी गवाहियां, झूठी बातें गढ़ी, लेकिन हकीकत में वो सदाकत थी, सच्चाई थी, और वो सच्चाई सलीब पर थी। क्या बात है, बहुत खूबसूरत। फजा पे साया था तीरगी का, शफक की रंगत सलीब पर थी। शफा में अंधेरे की, क्योंकि इंसान अंधेरे था, अगर वो रोशनी में होता और समझता कि ये खुदा का बेटा और यहूदियों का बादशाह बन, तो फिर उसको सलीब पर ना दिया जाता। फजा नसीब नसीब मादर नजर के आगे, उसके माँ के हवाले से उसकी नजरों के सामने जो है वो क्या कुछ हो, क्या नसीब मादर नजर के आगे, ये क्या का, ये क्या का मसले। तो माँ के हवाले से कोई भी दुनियावी तौर पर जब किसी भी, और फिर ये अजियत कि माँ का बेटा इतना अजियत देकर उसको सलीब पर टांग दिया, तो फिर माँ का कितना बड़ा जिगर था, कितना बड़ा दिल था कि उसने सब कुछ बर्दाश्त किया।
लिखा था तिश्ना जो सिर्फ सर के ऊपर लिखा था कुतबा लिखा, वो जो कुतबा उसके ऊपर लगा हुआ है सलीब के ऊपर लिखा था कुतबा सर के ऊपर, बस एक सियासत पर सलीब पर एक सियासत सलीब। और ये भी एक सियासी तौर वाली बात थी कि उस पर लिख दिया कि ये यहूदियों का बादशाह है, और उस वक्त के हाकम ने ये लिखा क्योंकि उसने उसको कबूल कर लिया तो उसकी बादशाहत को मान लिया था कि ये वाकई खुदा का बेटा है, तो उसने फिर ये लिखा था कि ये यहूदियों का बादशाह, और वो मान गया था कि ये वाकई यहूदियों का बादशाह है। वो सुर्ख आंखें कलवरी की, ज़ाहिर खून ही खून था, आंखें सुर्ख थी देखने वालों की परेशानी के साथ, और उस यस्सु की भी यस्सु की सूरत सलीब पर थी। यस्सु की सूरत, क्या बात है। वो तश्ना जान तड़प रहा था, प्यास से तड़प रहा था, बला की शिद्दत सलीब पर थी, बला की प्यास उस जो उस सलीब पर मौजूद थी, क्योंकि उसने कहा था कि मैं प्यासा हूँ। खुदा के हाथ में रूह सौंप दी, खुदा के हाथ में रूह सौंपी। आखिरी जब उसने कहा क्या है खुदा मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, कोई अमानत सलीब पर थी कि वो हमारे पास से खुदा की अमानत आई थी और हमने उस अमानत को ऐसे वापस किया कि हमने उसको कितनी बुरी लानती मौत देकर सलीब पर उस अमानत को लटका दिया। खुदा के हाथ में रोज खड़ी थी दुश्मन की सफ में आफत, बकाए उम्मत सलीब पर दी। दुश्मनों की जो दुश्मन थे उस वक्त, क्योंकि दुश्मन तो सारे वहां मौजूद थे और वो वहां पर खड़े थे, और बकाए उम्मत, सब उम्मत की, कुल आलम की जो बका थी, जो निजात थी, वो सलीब पर थी। <clears throat> बयान लफ्जों में क्या करूं मैं कि मैं इतना कुछ कैसे इतने लफ्जों में बयां करूं जो शानो शौकत सलीब पर थी, कि उस शानो शौकत को मेरे पास इतने बड़े लफ्ज नहीं, इतनी बड़ी शान, इतने बड़े बादशाह को कि मेरे पास वो अल्फाज नहीं। हालांकि बहुत खूबसूरत आदिल साहब ने ये लिखा है, आखिरी शेर है, मेरे गुनाहों का अक्स आदिल, मेरे गुनाहों का अक्स आदिल और एक अदालत सलीब पर थी। क्या बात है, मेरे गुनाहों का अक्स आदिल एक अदालत सलीब पर थी, क्योंकि उसने अदालत कर दी, अदल कर दिया हमारे लिए, और उस अदालत के लिए जो है हमें उसके पास जाना है, क्योंकि कल मैंने शो जो किया था कि मेरे बाप के घर में बहुत से मकान है और हमें उस अदालत को पूरा करके फिर खुदा के पास जाके वो जो कह के गया मेरे घर में घर, फिर खुदा करे कि हमें भी उन मकानों में कोई अच्छी से मकान और जगह मिल जाए। असलम परवेज फैसलाबाद से मेरे तालिब इल्म है, स्टूडेंट है गोजरे के, उन्होंने लिखा है अकेले रहना, अकेले लड़ना, अकेले जीना सीखो, ये दुनिया किसी की नहीं। और ये भी सब खुदा यीशु मसीह ने अकेला ही लड़ा है, क्योंकि जब वो पकड़वाया गया तो पतरस ने एक किसी उसमें से जो लाए थे कान काट दिया, खुदा यीशु मसीह ने वापस जोड़ दिया और उसे कहा कि मेरे घर बाप के घर में फौजों की कमी नहीं है, मैं कितने तमन उसको बोलूं तो भेज दे, अपनी म्यान तलवार को म्यान में रख, मुझे मुकाबला नहीं करना, इनसे लड़ना नहीं, जो सच्चाई है, जो हकीकत है, मुझे वो पूरी करनी है, मुझे अपने बाप की जो हुक्म है उसको पूरा करना है। और इसलिए हमने भी अकेले, हमने एक दूसरे के सहारे तकते रहते हैं और उस सहारों में हम फेल हो जाते हैं और कामयाब नहीं होते। दूसरी पोस्ट है, लोगों के दिल आप साफ नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं। हम तो उस यीशु मसीह को जिसकी आज आखिरी फसह है, पाँव भी धो रहे, लेकिन हमारे दिल ही नहीं साफ हो सकते, तो फिर इन सारी रस्मों का फायदा क्या है? लोगों के दिल आप साफ नहीं कर सकते, मगर अपना दिल साफ रखें आपके इख्तियार में। अगर आप दूसरों के दिल तो रोज हम जो चर्च भी लगाते हैं, क्या कुछ नहीं करते, अगर हम अपने दिल को साफ रखें वो जरूरी है। दूसरों के दिल तो आजकल का एक ऐसी माहौल चुका है कि हम किसी को अच्छी बात कहेंगे। जैसे मैंने अभी एक पोस्ट पढ़ी थी, मेरे ख्याल है समरीन रशीद की, कि दूसरों का जो सच है वो कड़वा लगता है, झूठ अपना झूठ जो है वो मीठा लगता, तो फिर हम किसी को कैसे बदल सकते हैं, कौन हमारे। लेकिन अगर मैं और आप अपने दिल को साफ रखें, इसमें खुदा की बातों को रखें, तो अगर आज हम अपने पाँव धो रहे हैं एक दूसरे के, तो दिलों को भी धो दे, दिलों को भी साफ करते हैं और उसमें इंसानियों के बसाएं, खुदा के मखलूक को बसाएं, खुदावंद का नाम ले और इस जो यादगारी के तौर पर ये लो खाओ मेरा बदन है, ये पियो मेरा लहू है, जो हमेशा की जिंदगी, तो उसका हमें खाने और पीने का क्या फायदा है कि अगर हमने एक दूसरे से प्यार मोहब्बत ना रखे। तो आज जो मैंने हवाला पढ़ा था।
मुकद्दस लूका की इंजील उसका बाईस बाब और उसकी पंद्रह से बाईस आयत तक। उसने कहा, मुझे बड़ी आरज़ू थी कि दुख सहने से पहले ये फसह तुम्हारे साथ खाऊं, तो मैं तुमसे कहता कि उसे कभी ना खाऊंगा। जाहिर है आखिरी फसह थी, उसके बाद तो उसने चले जाना था, इसलिए कहा कि मैं उसके बाद नहीं खाऊंगा जब तक कि वो खुदा की बादशाही में पूरा ना हो, जो खुदा की बादशाही में लिखा गया था कि एक बर्रा होगा, ज़बह होगा और ये सारी बातें पूरी ना होगी। फिर उसने प्याला लेकर शुक्र किया और कहा कि इसको लो, आपस में बांट लो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का शीरा अब से कभी ना पियोगे जब तक कि खुदा खुदा की बादशाही में खुदा की बादशाही ना ले। फिर उसने कहा, रोटी ली, फिर उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उनको दी कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी के लिए, मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। और इस तरह खाने के बाद प्याला प्याला ये कह कर दिया कि ये प्याला मेरे खून का अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है। खून का अहद है जो हमारे वास्ते बहाया गया, कुल आलम के वास्ते बहाया गया। मगर देखो मेरे जो उस वक्त पकड़वाने वाला था वो भी उस उस टेबल पर उसके साथ बल्कि बैठा हुआ था। क्योंकि मेरे पकड़वाने वाला का हाथ मेरे साथ मेज पर है, क्योंकि इब्ने आदम तो जैसा उसके वास्ते मुकर्रर है जाता ही है, मगर उस उस शख्स पर अफसोस जिसके वसीले से वो पकड़वाया जाता है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा अपनी बड़ी बरकत बख्शे, आमीन। तो ये था आज खुदा के कलाम से जो बाइबल मुकद्दस से जो आखिरी फसह और आखिरी खाना और पाँव धोने की रस्म थी। खुदा आप सबके साथ हो, आपको सब बरकतों और फजलों से नवाले और इस ईस्टर की खुशी में सबको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ हम शामिल होने की तौफीक दे और कोरोना वायरस के लिए भी इस ईस्टर पर दुआ करें। खुदा का बदन खून खाएं पिए और खुदावंद से दुआ करें कि इस बदन और खून के वसीले से हमें पाक साफ कर और इस कोरोना वायरस से बचा और इस कोरोना वायरस को कुल आलम से उठा ले। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद आपको आज का दिन और ईस्टर के खुशियों का दिन मुबारक करे, आमीन। God bless Pakistan, God bless Jesus Link TV, आमीन।